जानकारी हमें ये भी है कि इसमें से जो अन्न निकलता है उसके आप प्रसाद बना करके बांटते हैं लोगों में।
जी। हाँ जी, वही प्रसाद है, वही फलहारा करवाते हैं।
बाबा सर पे खेती क्या कहेंगे?
शरीर भी अच्छा रहेगा, दाना भी पैदावार भी अच्छा उठाएगा, क्योंकि उन्नीस सौ पैंसठ में कोई खाद्य पदार्थ नहीं था। छोड़ेगा नहीं।
कहते हैं कि महात्मा बड़े शांत स्वभाव के होते हैं।
ये सब कोई मोहब्बत नहीं होती, हम चोरों चमारे से मोहब्बत नहीं करते हैं। हम मोहब्बत करते हैं, हमसे प्यार से बात करो, प्यार से बात करेंगे।
नमस्कार, न्यूज़ 9 नेटवर्क आप देख रहे हैं, अरविंद सिंह मेरा नाम है और इस वक्त मैं मौजूद हूँ प्रयागराज में और एक अद्भुत तस्वीर आपको हम दिखाने जा रहे हैं। शायद आप यकीन नहीं करेंगे कि क्या किसी के सर पर भी खेती होती है। तो आज इसी तस्वीर को हम आपको दिखाएंगे, वो भी लाइव और प्रूफ के साथ। शायद आपको यकीन नहीं होगा। नीचे जिस बाबा को आप देख रहे हैं और इनके सर पर कुछ फसलें उगाई हैं, इसके पीछे की वजह क्या है और सर पर फसल क्यों, इन तमाम मुद्दों पर बात करेंगे और जानेंगे कि आखिर जो चीज़ आजकल खेती बाड़ी में नहीं हो पा रहा है, खेती में नहीं हो पा रहा है, किसान नहीं कर पा रहे हैं सही तरीके से, लेकिन ये बाबा अचानक ऐसा क्या मन में प्लान आया कि सर पर पूरी खेती लेकर के चल रहे हैं। सुनने में भी आया है कि इससे जो अनाज उत्पन्न होते हैं, जो मिलते हैं, उसका प्रसाद बना करके सबको बांटते भी हैं। सोशल मीडिया के माध्यम से खबर मिली तो हम भी पहुंच आए लखनऊ से प्रयागराज और जानने की कोशिश की कि कितना सही है और आपको दिखाने की भी कोशिश कर रहे हैं कि कितनी सत्य है। सबसे पहले बाबा हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
बाबा सर पे खेती क्या कहेंगे?
सर पे खेती किए हैं हम, जौ बोए हैं, चना बोए हैं, उर्दी है, मेथी है, गांजा है, और कोई चीज़ नहीं, मट्टी नहीं है, पानी पसीने का खेती है।
सर के सर के क्यारी में इतनी तमाम फसलें कैसे संभव है?
जी। आप लोग सामने देख के तब उसको चयन करिएगा, ऐसे नहीं, ऐसे कोई चयन हमारे पास नहीं।
हम्म। अच्छा बाबा एक बात बताइए।
जो फसल लखाई दे रही है आपको, जो फसल लखाई दे रहे है उसको आप चयन करिए, जो फसल रुकी उसको देखिएगा तो आगे बढ़ाइएगा।
हाँ। हम्म। अच्छा बाबा ऐसा क्या मन में आया कि अ, सर पे खेती बाड़ी सब कुछ समझ में नहीं आ रहा है?
हमारे देखने में तकलीफ लगा, किसानों का नज़र देखते हुए तकलीफ लगा, धरती रो रही है इसलिए हमको तकलीफ लगा, हम बनशक्ति का सेवा करते हैं, कष्ट हुआ हमने सेवा उठा लिए।
हम्म।
किसान जाग जाओ, किसान जाग जाओ, खाद कम करो।
नहीं तो क्या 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 मतलब संदेश क्या देना चाहते हैं सर पे खेती करके?
संदेश यही देना चाहते हैं कि किसान अंग्रेजी खाद कम करें, देसी खाद का प्रयोग उठाएं, शरीर भी अच्छा रहेगा, दाना भी पैदावार भी अच्छा उठाएगा, क्योंकि उन्नीस सौ पैंसठ में कोई खाद पदार्थ नहीं था।
हम्म। हम्म। हम्म
इसके बाद में जो खाद होते चला है, इसीलिए सब तेरह ठे रोग चल रहा है, तेरह ठे बवाले चले, इसी कारण हमने सेवा उठा ली है।
हम्म हम्म।
क्योंकि हमारे पास जगह ज़मीन है नहीं, जो थोड़ा बहुत है उसमें खाते हैं तो खाद डालते डालते।
जगह जगह ज़मीन नहीं है मतलब मैं ये बात समझिए आप हैं तो इंडिया के ही ना?
जी।
कहाँ के रहने वाले हैं बाबा?
मारकुंडी सोनभद्र, अमरजीत।
और नाम क्या हुआ आपका? तो खेती बाड़ी नहीं है। क्या है मतलब?
अरे आने की हमारे पास खेत नहीं है, थोड़ा बहुत है तो उसके में हम सोचे जिसमें खाद डालेंगे तो साला पैदा हो रहा है।
अच्छा। हम्म
और पहले लोग सामा कोदो खाते थे, मकई की जिन्होरिया की रोटी खाते थे तो वो बढ़िया शरीर थी।
हम्म
पहले के बुढ़ा लोग भाई आज भी पड़े हैं और आज के लवंडे सब गल गल के पचक जा रहे हैं।
हम्म हम्म
तो हमने यही सोचा जब बिना खाद के खेती देखे हम अपने सर पर हो जाती है कि नहीं, तो हम सोचे मट्टी भी ना डालें।
हम्म
हमारा दिमाग में आज मट्टी भी ना डालें, हमने अन्न को डाल दिया अपने जटों में, इसमें जाम गया।
हम्म हम्म
जामने के बाद पर साल हमने तपस्या कर दिए अगले बार वाले में, तो अगले बार तपस्या कर दिए तो उसको देखे तो जो मांगे हम वो मिल गया, दाना मिल गया, सबको यहाँ प्रसाद किया है, सबको यहाँ पूरे यानी इलाहाबाद के सभी कोई जो हमारे आजू बाजू में खड़ा होगा अगर यहाँ मौके पर वाला वो देखता होगा, उसको किए खिलाने पिलाने के बाद प्रसाद खियाए गए गाँव अपना, वहाँ भी पूजा फारी किए, वहाँ भी भंडारा करवाए, उसके बाद अपना यही सेवा चल रहा है।
हम्म
और ये चीज़ आप हमको बारहों मास पाओगे, हर महीने में नौ दिन हमारे सर पर ये चीज़ हर महीने में नौ दिन पाएंगे।
हम्म। अच्छा इसका भी कोई सीज़न होता है कभी गेहूं कभी जौ कभी धान?
सीजन हो या न हो, जो जो भाई सीजन का होता है, लेकिन ये चीज़ हमारे सर पर बारहों मास आप पाएंगे, हर महीने में नौ दिन, क्योंकि हम सेवा करते हैं।
अच्छा खबर जानकारी हमें ये भी है कि इसमें से जो अ, अन्न निकलता है उसके आप प्रसाद बना करके बांटते हैं लोगों में।
जी हाँ जी, वही प्रसाद है, वही फल- फलहारा करवाते हैं।
कितना इस पे इतना तैयार हो जाता है कि आप प्रसाद
अरे एक दाना हो जाए महाराज तो कुंटल भर चावल मिला के प्रसाद बांट देंगे तो प्रसाद हो गई। ये कोई जरूरी नहीं दस कुंटल होगा, हमारा एक फल लग जाएगा हमारे लिए हीरा हो जाएगा, हीरा।
हम्म हम्म। बाबा एक बात बताइए अ, खेती में जो ज़मीनें होती हैं उस पर खेती बाड़ी की जाती है तो उसकी रखवाली करने के लिए किसान तरह तरह के हथकंडे अपनाते हैं।
जी जी,
आप ऐसे में देखा कि ऐसे आप सोए हुए थे पीछे से कोई जानवर आएगा और इसे खा जाएगा तो?
उसका औकात नहीं हमारे पास आएगा, इसलिए हम सोते नहीं हैं, लोगों को दिखावा में ढर के रहते हैं।
क्यों?
जो लोग देखें जो बाबा सोया है कि जागा है,
हम्म।
बात ये है। हमारी जो बात है वो साफ रहती है।
क्या क्या समस्याएं झेलनी
अब हमें कैसे मालूम होगा जब आप लोग खड़े हो गए या कि हम कैसे उठ के बैठ गए?
भाई आप आप तपस्वी हैं तो जान सकते हैं।
तपस्वी, बस वही तपस्वी है ना।
हम्म
जब वहाँ से अगर कोई सोचे हम उठा लें तो उठाने से पहले वो परेशान हो जावे, क्योंकि हम जाग जाएंगे तो डंडा बजावे, जब डंडा बजे तो मार खावे।
हम्म। आप मारते भी हैं?
छोड़ेंगे थोड़ी नहीं, चोरों को छोड़ेंगे छोड़ेंगे तपस्वी कुछ नहीं, चोर किसी का हित नहीं होता है, छोटा हो या बड़ा हो, सांप अगर डंक मारना है तो मार दिया, वो मारेगा, छोड़ेगा नहीं।
तपस्वी तो बड़े हम्म। कहते हैं कि महात्मा बड़े शांत स्वभाव के होते हैं।
ये सब कोई मोहब्बत नहीं होती, हम चोरों चमारे से मोहब्बत नहीं करते हैं, हम मोहब्बत करते हैं, हमसे प्यार से बात करो, प्यार से बात करेंगे।
हम्म।
चोरी चमारी की बात करो तुरंत लाठी मार के भगा देंगे।
अब साधु महात्मा के मुंह से चमारी उमारी बातें हम्म।
ना ना ये सब कोई मोहब्बत नहीं है। हम किसान भाइयों को समझा रहे हैं, हम साधु महात्मा नहीं हैं, हम सेवा करके सेवा में जना रहे हैं। जो बात है साफ है हमारा।
इसमें भी नहीं जो हमको ये करना है तो वो करना है, ये नहीं है।
हम्म, हम्म।
जो हमें आज यहाँ मिल रहे हैं वही कल वहाँ मिलेंगे। और हम रहते हैं काशी, गुप्त काशी में। हमारे रहने का स्थान गुप्त काशी है। हम रहते हैं मछंदर घाट में, जहाँ हमारा असलियत अस्थाई हमारी कुटिया है।
अच्छा चलिए बाबा ये बात बताइए तो दूसरी बात हो गई, हम सीधे सीधे मुद्दे पे आते हैं।
बताइए,
अ, क्या क्या समस्याएं झेलनी पड़ती होगी, किन किन चीज़ों को फेस करना होता होगा इसको तैयार करने में?
हमारे लिए कोई समस्या नहीं झेलना पड़ता है। हमने बस इसको तैयार करने में बस सूतने का समस्या ढलना है। अगर देख लीजिए, जैसे हमारे पास समय नहीं है, हमको जगह नहीं है, लेटने का जगह नहीं है, हमको नींद आ गई तो हम इसी तरीके सो लेते हैं।
हम्म। अच्छा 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 अच्छा, खड़े होकर के आप सो लेते हैं। तो ये सोने का बाबा का तरीका है और ऐसे बाबा सो जाते हैं खड़े खड़े।
जब ये बड़ा हो जाएगा, जब दाना आ जाएगा, ज़मीन में नहीं सोने लायक होते हैं,
हाँ। अच्छा, जब ज- दाना आ जाता है तो ऐसे खड़े रहते हैं।
तब हमने खड़े खड़े बिताते हैं। अब ये जब आप लोग को चना वना सारी आइटम दिखा देंगे तो जब, जब तक इसमें बाल नहीं फूटेंगे तब तक अन्न भी छोड़ देते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
अन्न पैदा हो जाता है तभी अन्न खाते हैं।
हम्म, हम्म।
अन्न हमारा छूटने वाला है, पाँच या छः दिन का और टाइम है जब हम अन्न खा रहे हैं, उसके बाद अन्न छोड़ देंगे।
हम्म, हम्म।
जब अन्न, अन्न हमारा हो जाएगा, लोग को दर्शन करा देंगे, वही फलाहारा कराएंगे, खाएंगे, सबको खिलाएंगे, वापस चले जाएंगे।
अभी अभी एक आपने बाबा कुछ देर पहले बात कहा था कि खाद बीज को लेकर के लोगों की बीमारियां बढ़ रही हैं, अब बच्चे क- क- उनकी सेहत खराब हो रही है, तो इसके पीछे की लॉजिक क्या है और क्या सरकार कोई अब संदेश देना चाहते हैं?
जी लॉजिक वही है जो बस सरकार ये सोचे या कि सरकार की हमारी दोष नहीं है, सरकार को हम नहीं बोल रहे हैं, हमने किसानों को समझाना है, जब अपना खेत अपने से संभालो।
लेकिन बिना खाद अ, डाले ही कुछ होता ही नहीं।
बिना खाद के जैसे ये अनाज पैदा हो रहा है वही अनाज में मट्टी में डालिए अनाज पैदा होगा, नहीं होगा पूरा जनता को मैं पूरे विश्व को खिलाऊंगा।
लेकिन अ, अ, उसके- स- सरकार तो है तो तमाम तरह की खाद बीज भंडार,
सरकार तमाम इसीलिए तो जनता कम हो ना, खोखला हो, इसीलिए तमाम प्रकार का रोग चल रहा है, इसीलिए तम-, तमाम प्रकार के लोग, कोई लंगड़ा हो रहा है, कोई लूजा हो रहा है, किसी को पोलियो दिखा रहा है, किसी को ढकोलियो दिखा रहा है।
हम्म।
महाराज
यानी साफ तौर पर बाबा आपका इस तरह का संदेश देना ये है कि आप बिना बिना खाद, हाँ बिना खाद का भी तो आप आपके बच्चे और आप स्वस्थ रहेंगे।
संदेश देना, किसान समझ जाओ, बिना खाद का खेती करो, सब स्वस्थ रहेगा, पूरा देश स्वस्थ रहेगा, पूरा मेरा भारत तिरंगा स्वस्थ रहेगा। हम ही नहीं तिरंग स्वस्थ रहेंगे। मेरा अगर तिरंगा स्वस्थ रहे, मैं स्वस्थ रहूँ, हमारे लिए चिंता नहीं है। हमारा देश अगर सुरक्षित है तो हम सुरक्षित हैं, माता बहन अगर सुरक्षित है तो हम सुरक्षित हैं।
आपने अपना नाम अमरजीत बताया था,
जी हमारा नाम अमरजीत है, मारकुंडी सोनभद्र।
कहाँ के रहने वाले हैं आप? तो ये हमारे साथ बाबा अमरजीत जी थे और ये सोनभद्र के रहने वाले हैं।
अरे कोई गांजा वांजा ला रहे हैं भैया?
जो सर पे जो जो सर पे जो सर पे आ, खेती ये ये लेकर के चल रहे हैं, उगा रहे हैं, कर रहे हैं, तो ये साफ तौर पे इनका कहना है, हमने अब तक की बातचीत के दौरान यही समझा कि ये लोगों को संदेश दे रहे हैं कि बिना खाद अ, के भी आप, बिना दवाओं के भी आप खेती कर सकते हैं और जब तक बिना खाद और बिना दवाओं का खेती नहीं करेंगे तब तक आप ऐसे ही बीमारियों से ग्रसित रहेंगे।
अरे तेरा लड़का है ना, जल्दी करना है। बैठना बाबा।
फिलहाल जो भी थी यहाँ की हकीकत मैंने आपको दिखाने की कोशिश की और इस बाबा को लेकर के और इस खेती को लेकर के आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। कैमरे के पीछे मनोज थे, मेरा नाम अरविंद कुमार सिंह है, आप देख रहे थे न्यूज़ 9 नेटवर्क। बहुत बहुत धन्यवाद।